जय हिंद, जय भारत। मैं सूबेदार आनंद संचालक Lakshya defence academy Jalgaon Neur Lasalgaon. दोस्तों, लक्ष्य डिफेंस अकेडमी के अंदर अभी अग्निवीर की सेकंड बैच दोस्तों शुरू हो चुकी है। फर्स्ट बैच हमने यहाँ पर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट दिया है, चाहे फिजिकल ले लो या रिटर्न पेपर ले लो, सबसे बढ़िया रिजल्ट रहा है दोस्तों हमारा। अभी सेकंड बैच हमने शुरू कर दिए लासलगांव, जलगांव न्यूर, जलगांव न्यूर दोनों जगह पर हमने बैच शुरू कर दिए। आपको जहां पर भी नजदीक पड़ेगा आप वहां पर एडमिशन ले सकते हो। यहाँ पर जलगांव न्यूर में खाने पीने रहने की सभी सुविधाएं हमारे पास है। अभी मैं आपको इंडियन आर्मी के भर्ती के लिए किस तरह से बदलाव इस बार किए गए वो सभी बदलाव मैं आपको आज इस वीडियो के माध्यम से बताना जा रहा हूं। अभी तक अगर आपने लक्ष्य डिफेंस अकेडमी का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों इस वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि आपके सभी डाउट्स आज मैं इस वीडियो के अंदर दूर करने जा रहा हूं। सबसे पहले चलते हैं हम इंडियन आर्मी के वेबसाइट के ऊपर चलते हैं हम। सबसे पहले जैसे आप इस वेबसाइट के ऊपर पहुंचते हो, आप देखिए यहां पर आप सब कुछ आज आपके सामने मैं यहां पर करूंगा। पिछला जैसे वीडियोस वगैरह आपको दिखाए थे मैंने पहले वीडियो में, ठीक है। अभी यहां पर अगर जाते हो आप JCO oblique OR Agnipath entry, यहां पर सर्वाइवर, उसके बाद recruiting office online registration male Agniveer candidates recruiter JCO recruiting recruiting office Chennai. देखो यहां पर क्लिक करो आप। यहां पर क्लिक करने के बाद यहां पर एक पीडीएफ आपकी डाउनलोड हो जाएगी। पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद आप यहां पर देख सकते हो रिक्रूटिंग ऑफिस हेडक्वार्टर चेन्नई ने ये पीडीएफ यहां पर अपलोड की हुई दोस्तों। Invites online application from unmarried male candidates for selection test for Agniveer intake for recruiting year 2023-24 under Agnipath scheme. Online registration dates from 16 February 2023। दोस्तों यहां पर आपका सबसे पहले डाउट क्लियर हो जाता है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन दोस्तों कब से स्टार्ट हो जाएगा। 16 फरवरी से दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा और 15 मार्च तक आप इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया। ऑनलाइन एग्जाम डेट्स भी दोस्तों यहां पर दे चुके हैं। 17 अप्रैल से 2023 से दोस्तों आगे दोस्तों यहां पर ऑनलाइन एग्जाम भी शुरू हो जाएंगे। तो दो डाउट्स आपके क्लियर हो गए। यहां पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब होगा, 16 फरवरी से 15 मार्च तक आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। 17 अप्रैल से आगे आपकी ऑनलाइन एग्जाम हो जाएगी दोस्तों। आगे चलते हैं।
Application invited from domiciles of Tamil Nadu state from districts. ये तो चेन्नई एआरओ का है, इसलिए चेन्नई के मतलब तमिलनाडु के बारे में बता रहे हैं, लेकिन हम जो नए नियम है वो नियम के बारे में यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज है, क्या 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 नियमों के अंदर बदलाव किया गया वो यहाँ पर हम देखने जा रहे हैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, For recruiting year 2023-24, the recruitment of Agniveers will be carried out in two phases. Two phases में होगा। कैसे कैसे देखो यहाँ पर फर्स्ट फेज क्या होगा इनका, फर्स्ट फेज होगा इनका online computer based written examination होगा। इसका मतलब है सबसे पहले अभी क्या होगा आपका, अभी आपका यहाँ पर सीबीटी एग्जाम होगा। अभी आपका ऑनलाइन एग्जाम दोस्तों यहाँ पर होगा सबसे पहले। इसमें तो अभी भी बहुत सारे बच्चे डाउट में कि पहले फिजिकल है, फिजिकल है दोस्तों, पहले फिजिकल वो, अ, किसी ने डाल दिया था उसके ऊपर, क्योंकि अभी तक वेबसाइट के ऊपर बहुत सारे पेज वहां पर अपडेट नहीं हुए हैं। देखो कंफर्म है कि आपका पहले अभी ऑनलाइन एग्जाम ही होना है। नेक्स्ट आगे देखो फेज टू में हो गया आपकी रिक्रूटमेंट रैली, जिसमें आपका फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, वो सब कुछ होगा, फेज टू में होगा। अब यहां पर आप नीचे देख सकते हो procedure of online registration, all candidates to log on, uh, into joinindianarmy.nic.in, check their eligibility status and create their profile. आप अपनी प्रोफाइल यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो और बहुत सारी चीजें यहाँ पर दी है, ठीक है। और यहाँ पर दिया हुआ है एग्जामिनेशन फी आपको ढाई सौ रुपए एग्जामिनेशन फी यहाँ पर लगेगी आपको, सब दिया हुआ है यहाँ पर। पेमेंट किस तरह से करना है आपने, माइस्ट्रो मास्टर कार्ड से वो भी दिया हुआ है, इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हो, यूपीआई भीम से भी कर सकते हो। Duplicate, incomplete, irregularly filled application will be rejected होगा आपका। यहाँ पर वो सभी चीजें यहाँ पर दी हुई है, तो ये सब कुछ पढ़ने के बाद ही आपने फॉर्म भरना है, ठीक है। ज्यादा मैं आपको यहाँ पर नहीं बताऊंगा ताकि वीडियो हमारा लंबा हो जाएगा, ठीक है। कोई कोई इंपॉर्टेंट चीजें हैं, देखो category wise link has been provided on J I A. J I का मतलब होता है join Indian army website to enable candidates to practice online CE as per their category. All candidates are advised to carry out practice at least once before appearing for actual C. जैसे आप एक्चुअल कॉमन एंट्रेंस एग्जाम पहुंचने से पहले जो वीडियो इन्होंने प्रैक्टिस ऑनलाइन पे दिया हुआ है, वेबसाइट के ऊपर, जे आई ए वेबसाइट के ऊपर दिया हुआ है, वहां पर जाके आप एक बार जो है वहां पर जो वीडियो देख लेना, ये बता रहा है इसके बारे में।
ठीक है, बाकी यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट नहीं, यहाँ पर कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है जो बच्चे को, बच्चों के मन में अभी डाउट है, वो डाउट्स अभी क्लियर कर लो। अग्निवीर जनरल ड्यूटी एज देखो दोस्तों, यहाँ पर एज, एज दिया साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल, दसवीं पास होने चाहिए, पैंतालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए इसमें, ठीक है। उसके बाद बस, और हर सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट से ऊपर मार्क होने चाहिए दोस्तों, ज्यादा कुछ यहाँ पर पढ़ने की जरूरत नहीं हमें, इतना ही है। इस एजुकेशन में कोई बदलाव नहीं किया गया, सिर्फ आपकी एज में ही यहाँ पर बदलाव किया गया है। आगे देखते हैं, यहाँ पर टेक्निकल देखो, यहाँ पर इतना सारा बदलाव किया गया है। यहाँ पर जो बच, जिन बच्चों ने ITI किया हुआ है उन बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद है। ITI, ITI धारक और डिप्लोमा धारक उन बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद है। आप ठीक तरह से देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर से बताने जा रहा हूं आपको, टेन प्लस टू अगर आपने किया हुआ है, science with physics with chemistry math and English with minimum fifty percent mark, and her subject आपको क्या चाहिए, फोर्टी परसेंट मार्क होने चाहिए इस सब्जेक्ट में। अगर आपके पास है तो भी आप टेक्निकल फॉर्म भर सकते हो। Ten plus two intermediate exam pass in science with physics chemistry math and English from any recognised state education board, central education board include NIOS and ITI course of minimum one year in required field with NSQF level four and above. अगर आपने टेन प्लस टू किया हुआ है और आपके पास एक साल का ITI भी है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगर आप पहले टेक्निकल के लिए टेन प्लस टू ही चाहिए था, लेकिन अभी बहुत बड़ी यहां पर बदलाव किया गया है। अगर आपके पास दसवीं, अगर आप दसवीं पास भी हो तब भी आप टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। देखो tenth matric pass with fifty percent marks आपके होने चाहिए और यहां पर forty percent marks in English, math and science with two years of tech training from ITI. दो साल का आपके पास ITI होना चाहिए। अगर आपने दो साल का ITI किया हुआ है, दसवीं क्लास में आपके पचास परसेंट मार्क्स है, तो भी आप अग्निवीर टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। या फिर थ्री इयर्स, टू या three years diploma in following streams only. अभी ITI बोलोगे सर, ITI तो आप इसमें से अगर आपने किसी भी चीज में ITI किया हुआ है तो आप टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। देखो कौन कौन सी स्ट्रीम्स है वो, mechanic motor vehicle, mechanic diesel, electronic mechanic, Technician power electronic systems, electrician, fitter, instrument mechanic, draftsman, surveyor, geo informatics assistant, information and communication technology. फिर यहाँ पर दिया आपका system sorry technology system maintenance, information technology, mechanic cum operator electric communication system, vessel navigator, mechanical engineering, electrical engineering, electronics engineering, उसके बाद ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस, उसके बाद आपका इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी। अगर आपने इन सभी स्ट्रीम के, अगर आपने इसमें से कोई भी स्ट्रीम में अगर आपने ITI या DIPLOMA आपने किया हुआ है तो और साथ में आपने टेन टेंथ क्लास में अगर आपके पास 50% मार्क है तो दोस्तों आप अग्निवीर टेक्नि-, अग्निवीर टेक्निकल पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ये बहुत बड़ा बदलाव है इसके अंदर। और आगे बताऊंगा मैं आपको इसके फायदे। देखो अब चल टेक्निकल हो गया आपका, अब चलते हैं क्लर्क के लिए। क्लर्क के लिए भी उम्र दोस्तों सत्रह, साढ़े सत्रह साल से 21 साल उम्र है। उम्र में यहां पर आपका जो पिछले साल बार 23 साल था, इस बार दोस्तों 21 साल है। टेन प्लस टू आपका intermediate exam pass in any streams, arts commerce science चलेगा। टोटल 60% मार्क्स होने चाहिए और हर सब्जेक्ट पर 50% मार्क होने चाहिए यहाँ पर। अग्निवीर ट्रेड्समैन के लिए यहाँ पर टेंथ पास होना चाहिए, उम्र वही साढ़े सत्रह साल से 21 साल, क्लास टेंथ सिंपल पास होने चाहिए यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर कोई प-, सब्जेक्ट वाइज मार्क की यहाँ पर जरूरत नहीं है। अभी आ-, आगे देखते हो आप, अग्निवीर ट्रेड्समैन एट्थ पास ऑल आर्म्स, साढ़े सत्रह से 21 साल होना चाहिए, क्लास एट सिंपल पास होना चाहिए यहाँ पर, ओके। आगे और candidates who have appeared in class 10th and class 12 board exam are awaiting declaration of result are also eligible to apply provided they fulfill all other QR. जो बच्चे टेंथ में और ट्वेल्थ क्लास में वो भी इनके लिए एलिजिबल है, बट उसके लिए कि वो एग्जाम के लिए जा सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन उनको जो अपना ओरिजिनल मार्कशीट जब फेज टू रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए आएगा तब उन्हें वो प्रोड्यूस करना पड़ेगा, ये बताया गया आपको। चलो दोस्तों आगे चलते हैं। डेट ऑफ बर्थ साफ दिया यहां पर 1 अक्टूबर, देखो 1 अक्टूबर 2002 से 1 अप्रैल 2006 तक के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस बार अग्निवीर पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अपनी डेट ऑफ बर्थ देख लेना एक बार, बस 1 अक्टूबर 2002 से 1 अप्रैल 2006 तक।
Regional height and chest, the minimum regional height and chest for the southern, यहाँ पर दिया हुआ है, जो आपकी हाइट वगैरह जो पूरा दिया हुआ है, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, ये तो उस उन राज्यों के लिए पूरा आप देख सकते हो। यहाँ पर पूरा सभी राज्यों के लिए नहीं है। वेट उस स्टेट के अलग अलग कैटेगरी होती है। ये जो एक सॉरी जो एक सर्विसमैन और विडोज के जो बच्चे होते हैं उनको हाइट, वेट और चेस्ट में छूट होती है। स्पोर्टमैन के लिए भी हाइट, वेट, चेस्ट में छूट होती है। यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हो। और, और बहुत ही फायदेमंद है। अभी आगे देखो, देखो आप, जो सन ऑफ एक्स सर्विसमैन है उनके बच्चे अग्निवीर जीडी के लिए 20 मार्क, क्लर्क टेक्निकल के लिए मार्क 20 मार्क, और किसके लिए, और क्लर्क, ट्रेड्समैन, इस सभी के लिए उनको 20-20 मार्क यहाँ पर दिए हुए एक सर्विसमैन के बच्चे। स्पोर्ट्समैन कोटे में अगर आप है रिप्रेजेंटिंग इंडिया लेवल पे, अगर आपने खेले हुए इंडिया लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे अगर आप खेले हो, सॉरी इंटरनेशनल लेवल पे अगर आप खेले हो तो 20 मार्क 20 मार्क मिलेंगे आपको यहाँ पर। फिर आपको यहाँ पर स्टेट लेवल पे खेले आपको 15-15 मार्क मिलेंगे यहाँ पर। आप कॉलेज यूनिवर्सिटी में खेले हो तो आपको 10-10 मार्क मिलेंगे। आप नेशनल लेवल पे खेलो इंडिया खेले हो तो आपको 10-10 मार्क मिलेंगे। अब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे खेलते हो पांच पांच मार्क मिलेंगे। आप स्कूल टीम में अगर खेले हो तो आपको यहाँ पर क्या मिलेंगे, किसी फेडरेशन में तो आपको यहाँ पर पांच पांच मार्क मिलेंगे। एनसीसी ए सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आपको पांच मार्क मिलेंगे। एनसीसी बी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आपको दस मार्क मिलेंगे। एनसीसी सी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है दोस्तों तो आपको बीस मार्क मिलेंगे। जीडी में क्लर्क में मिलेंगे आपको पंद्रह मार्क और क्लर्क और ट्रेडर में मिलेंगे आपको पंद्रह मार्क। टेक्निकल में आपको पंद्रह मार्क है। NCC C certificate and participate in Republic Day parade में दोस्तों यहाँ पर पच्चीस मार्क है, बीस और बीस। और यहाँ पर अगेन दिया candidate for Agniveer clerk oblique SKT cat having zero O level IT course certificate issue by NIELIT and having higher level IT course certificate, उनको दोस्तों यहाँ पर पंद्रह मार्क मिलेंगे। Bonus marks for ITI skill qualified candidate is as under ten plus two years course ITI बीस मार्क, टेन दसवीं की है, दो या तीन साल का डिप्लोमा किया आपने, देखो ITI के लिए बीस मार्क है, डिप्लोमा के लिए तीस मार्क है, और twelfth plus one year course किया हुआ आपने, बारहवीं प्लस वन ईयर कोर्स किया आपने तीस मार्क है, बारहवीं की आपने ट्वेल्थ क्लास किया आपने टू इयर्स कोर्स ITI किया आपको चालीस मार्क मिलेंगे, और ट्वेल्थ प्लस आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो आपको पचास मार्क्स मिलेंगे दोस्तों। यहां पर दोस्तों ITI वालों को, डिप्लोमा वालों को यहां पर बहुत ज्यादा फायदा यहां पर हो रहा है। आगे देखते हैं यहां पर बाकी तो ये पुराने नियम है, ये जो कोई कितना इनको सैलरी मिलेगी, कितना कितना पैकेज मिलेगा, ये सब पुराने नियम है, इसके अंदर कोई बदलाव नहीं किया गया है। ये ऑनलाइन सी क्या बता रहा है, ये पूरा एग्जाम जाने से पहले आपका पूरा बता रहा है अपने गेट पे कैसे अपना एडमिट कार्ड ले जाना है, वो सब कुछ ले जाना है। दोस्तों ये सब कुछ मैंने आपको काम की चीज बता दी इस वीडियो के अंदर। अभी भी लग रहा है मुझे आपके मन में कोई डाउट नहीं होगा, फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में पक्का लिख के भेजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा बच्चों के साथ शेयर कीजिए। और मैं अगेन बताना चाहता हूं कि लक्ष्य डिफेंस अकेडमी के अंदर ऑफलाइन बैचेस दोस्तों शुरू हो चुकी है अग्निवीर की। अगर आपने इन, अगर आपके पास, अगर आपकी उम्र जो मैंने बताया अभी इस उम्र के अंदर अगर आप हो, आपकी आयु बैठ रही, तो आप लक्ष्य डिफेंस अकेडमी ज्वाइन कर सकते हो और अपनी तैयारी यहां पर कर सकते हो। मैं आपको यहां पर फिजिकल की, मेडिकल की और रिटन पेपर की 100% गारंटी देता हूं। लक्ष्य डिफेंस अकेडमी मतलब सिलेक्शन की गारंटी दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।